बच्चों नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हैं ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं? तो हम लोग करने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर टू, ठीक है? तो ये कहाँ पर है? आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 84 पर दिया गया है। तो सब लोग अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिए और क्वेश्चन आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक से देखते जाइएगा और यहाँ पर मैं आपको आंसर बताते जाऊँगी, ठीक है? तो चलो देखते हैं क्वेश्चन में देखो क्या दिया है कि journalise the following transactions in the books of Gajanan, यानी गजानन के बुक में हमें क्या करना है, दिए गए ट्रांजैक्शंस के लिए Journal एंट्रीज पास करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, ऐसे करके फॉर्मेट बना लेंगे, है ना। ऊपर आप क्या लिखोगे, इन द बुक्स ऑफ, देखो मैंने क्या लिखा है, गजानन, ठीक है। फिर क्या लिखोगे, Journal एंट्रीज। उसके बाद पहला कॉलम किसके लिए बनाया जाता है, डेट के लिए, फिर सेकेंड वाला पर्टिकुलर्स के लिए, थर्ड वाला लेजर फोलियो, और ये क्या होता है, डेबिट अमाउंट, ये होता है क्रेडिट अमाउंट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने कर ही ली होंगी। चलिए अभी एंट्री करना स्टार्ट करते हैं। तो देखो बच्चों, पहले तो हमें डेट वाला कॉलम में, मतलब डेट वाले कॉलम में क्या लिखना होता है, ईयर लिखेंगे और जो महीना चल रहा है वो हम लिखेंगे, ठीक है। तो देखो क्या दिया है, 2019 और महीना कौन सा है, देखो मई। तो यहाँ पे हम पहले लिख देते हैं इसको, देखो 2019 और यहाँ पे लिख दिया एम ए वाई यानी कि मई, ठीक है। अभी देखिएगा बच्चों, तीन तारीख का पहला ट्रांजैक्शन है। क्या लिखा हुआ है कि purchase goods for rupees ninety thousand and amount paid by bank directly. तो देखो बच्चों, मैंने आप लोग को बताया था ना, डेबिट और क्रेडिट का रूल मैंने आपको क्या बताया था मॉडर्न अप्रोच में, कि असेट्स या फिर एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस में लॉस भी आता है, ठीक है। तो अगर इन दोनों में से कुछ भी बढ़ता है तो उसको क्या करने का, डेबिट करने का, डी फॉर डेबिट, ठीक है। अच्छा, अगर कम हुआ तो क्रेडिट करने का। फिर क्या बताया था, रेवेन्यू, कैपिटल और लाइबिलिटीज, इन तीनों में से कोई भी बढ़ता है तो उसको क्या करने का, डेबिट करने का, और अगर ये कम होते हैं तो डेबिट नहीं क्रेडिट, हाँ इसको क्रेडिट करने का, और अगर ये कम होते हैं तो क्या करने का, डेबिट करने का, ठीक है। तो अभी इसको ध्यान में रख करके आप लोग समझिएगा, हमने क्या किया, तो हमने गुड्स परचेस किया, ठीक है। तो परचेस किस में आएगा, एक्सपेंस में आएगा, क्योंकि परचेस हमारा क्या है, एक्सपेंस यानी क्या होता है बच्चों, खर्चा होता है, ठीक है। तो परचेस अगर आप कुछ भी चीज़ खरीद रहे हो यानी आपका खर्चा बढ़ेगा, यानी कि एक्सपेंसेस आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, मतलब परचेस अकाउंट को हम लोग क्या करने वाले हैं बताइए, डेबिट करने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा जब आप पेमेंट कर रहे हो तो आप पेमेंट कैसे कर रहे हो, तो बैंक के द्वारा पेमेंट कर रहे हो, है ना, मतलब जो आपका बैंक बैलेंस है वो हो जाएगा कम, राइट। और बैंक किस में आता है, ये असेट्स वाली कैटेगरी में आता है, है ना। तो अगर आपका बैंक बैलेंस कम हो रहा है मतलब जो आपका असेट्स है वो तो कम हो रहा है, राइट। और जब भी असेट कम होता है तो उसको क्या करेंगे हम लोग, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। तो एंट्री क्या बनेगी, purchase account debit to bank account, समझ गए ना अच्छे से। चलो अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कितने तारीख का था, तीन तारीख का। क्या बोला मैंने, purchase account debit to bank account. इसका नरेशन हम क्या लिखेंगे कि बीइंग गुड्स परचेज्ड and payment made by bank. इसका अमाउंट हम लोग लिख लेते हैं तो कितना आएगा, नब्बे हज़ार यहाँ पर, और यहाँ पर भी आ जाएगा नब्बे हज़ार, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई। अभी आप लोग दूसरा ट्रांजैक्शन देखिएगा बच्चों, इसमें क्या दिया है, सात तारीख वाला देखिए, sold goods to Satish on credit rupees thirty thousand, यानी कि हमने क्या किया, तीस हज़ार का गुड्स बेचा। किसको बेचा, तो सतीश को बेचा। कैसे बेचा, क्रेडिट पे बेचा, ठीक है। तो अभी उसके लिए एंट्री क्या होगी, तो देखो बच्चों जो हमारा सेल्स है ना वो क्या होता है, तो वो आपका इनकम होता है, ठीक है। अभी ये जो इनकम है ना वो किसमें आएगा, तो वो आ जाएगा इसमें, यानी रेवेन्यू वाले में, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो अगर हम सामान बेच रहे हैं तो जो हमारा इनकम है वो बढ़ेगा। और देखो मैंने आपको क्या बताया था कि इन तीनों में से कुछ भी बढ़ता है तो उसको क्या करने का, क्रेडिट, यानी सेल्स अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। और क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो हमारा गुड्स है वो क्रेडिट पे बेच रहे हैं, इसका मतलब आप समझ रहे हो सामने वाले पर्सन का नाम आएगा, ठीक है। तो अभी जो सतीश है ना वो हमारे लिए क्या बन जाएंगे, डेटर या फिर क्रेडिटर। मैंने आपको क्या सिखाया है कि अगर आपको पैसा मिलने वाला है, मतलब जिसके पास से पैसा मिलने वाला है वो आपके लिए क्या होता है, डेटर। और अगर आप पैसा किसी को देने वाले हो तो वो आपके लिए क्या बनेगा, क्रेडिटर बनेगा, ठीक है। तो अगर आप सतीश को सामान बेच रहे हो तो उनके पास से पैसा आने वाला है, यानी वो आपके क्या बन जाएंगे, डेटर। और डेटर किस में आते हैं, तो असेट्स के अंदर, राइट। तो अगर हम सतीश को सामान बेच रहे हैं तो जो हमारा डेटर नाम का असेट है वो भी बढ़ेगा, है ना, वो बढ़ेगा ना। तो देखो बच्चों अगर असेट्स बढ़ता है तो उसको डेबिट करना होता है, और ये जो है इनकम बढ़ता है तो उसको क्रेडिट करना होता है। मतलब सतीश के अकाउंट को हम लोग डेबिट करने वाले हैं और सेल्स के अकाउंट को, मतलब सेल्स अकाउंट हम क्या करने वाले हैं, क्रेडिट करने वाले हैं, ठीक है। चलो अभी इसकी एंट्री करते हैं सात तारीख वाली, क्या लिखेंगे ध्यान से समझिएगा। और यहाँ पे हम लिखेंगे सेल्स अकाउंट, सेल्स नहीं, Satish account debit to sales account, ठीक है। अमाउंट इसका लिख लेते हैं तीस हज़ार यहाँ पर, और यहाँ पर भी हम लोग लिख लेते हैं बच्चों तीस हज़ार, ठीक है। अब इसका नरेशन क्या आएगा, तो यहाँ पे लिखते हैं कि being goods sold on credit, यानी कि हमने क्या किया, क्रेडिट पे गुड्स को बेचा, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, अगली एंट्री देख लेते हैं। तो देखो बच्चों क्या दिया है, नौ तारीख वाला, paid for postage rupees ten thousand, यानी पोस्टेज के लिए हमने कितना अमाउंट पे किया, तो दस हज़ार रुपये पे किया, ठीक है। तो अगर आप ये पोस्टेज के लिए अमाउंट पे कर रहे हो तो वो आपका क्या कहलाएगा, एक्सपेंस में आएगा, ठीक है। वो किस में आएगा, एक्सपेंस में आएगा, यानी जो आपका एक्सपेंस है वो बढ़ रहा है, और जब भी बढ़ता है तो उसको क्या करना होता है, डेबिट करना होता है, मतलब पोस्टेज अकाउंट को हम लोग डेबिट कर देंगे, ठीक है। और हम लोग ये कैश में पेमेंट कर रहे हैं तो हमारे पास से पैसा जा रहा है, मतलब ये कैश किस में आता है, असेट्स वाले कैटेगरी में आता है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, आपके पास से पैसा जा रहा है ना, हाँ पैसा जा रहा है, ठीक है। तो जब भी असेट्स कम होता है तो उसको क्या करना होता है, क्रेडिट करना होता है। मतलब यहाँ पे एंट्री क्या आएगा, postage account debit to cash account, ठीक है, समझ गए ना कितने तारीख का है, तो ये है आपका नौ तारीख का। क्या लिखेंगे हम, देखो ध्यान से, यहाँ पे लिखेंगे postage account debit to cash account. इसका नरेशन क्या आएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे कि being postage paid by cash, ठीक है। इसका अमाउंट हम देख लेते हैं, तो देखो कितना है, दस हज़ार। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों दस हज़ार, यहाँ पर भी और इधर भी हमने लिख दिया दस हज़ार, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, तो अगला वाला इसी के जैसा है, देखिएगा बारह तारीख वाला, उसमें क्या दिया है कि हमने क्या किया, वेजेस पे किया, कितने का, पंद्रह हज़ार का, ठीक है। तो अगर आप लोग वेजेस पे कर रहे हैं तो वो किसमें आएगा, वो आ जाएगा आपका एक्सपेंस में, मतलब जो आपका एक्सपेंस है वो बढ़ रहा है, यानी वेजेस अकाउंट को हम डेबिट करेंगे और फिर क्रेडिट किसको किया जाएगा, तो आपके पास से कैश जा रहा है और कैश जाने का मतलब क्या है, असेट्स का कम होना, यानी हम कैश अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर इसकी एंट्री क्या आएगी, कितना तारीख था, बारह तारीख, ठीक है। तो ये रहा बारह तारीख, मैंने इधर डाल दिया। और क्या लिखेंगे, wages account debit to cash account, ठीक है। इसका अमाउंट है पंद्रह हज़ार, तो ये लीजिए हम दोनों तरफ लिख देते हैं, यहाँ पर भी पंद्रह हज़ार और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, पंद्रह हज़ार, ठीक है। अब इसका नरेशन क्या आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि being wages paid by cash, ठीक है, समझ गए ना अच्छे से। चलिए यहाँ तक तो हमने कर लिया, अभी हम बढ़ते हैं बच्चों आगे। तो देखो अगली एंट्री में क्या दिया है, ध्यान से पढ़िएगा, पंद्रह तारीख वाला, receive cheque of rupees thirty thousand from Satish, यानी कि सतीश के पास से हमें तीस हज़ार का क्या मिला, चेक मिला, ठीक है। तो अब इसके लिए एंट्री क्या होगी सोच करके बताइए। तो देखिए बच्चों, जिसके पास से आपको पैसा मिल रहा है, यानी वो पहले आपका डेटर रहा होगा तभी तो वो आपको पैसा दे रहा है ना। या फिर आप यहाँ पर देख लो, हमने क्या किया था, सतीश को क्रेडिट में तीस हज़ार का गुड्स बेचा था, मतलब वो तीस हज़ार से हमारे लिए क्या था, डेटर था, राइट। अब अगर वो हमको तीस हज़ार का पेमेंट कर दे रहा है, मतलब जो डेटर नाम का असेट है, अभी ये तीस हज़ार से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया था कि डेटर किस में आता है, ये असेट्स वाली कैटेगरी में आता है, ठीक है। और जब भी असेट्स कम होता है तो उसको क्या करने का, क्रेडिट करने का, यानी सतीश के अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखो चेक से हमें पेमेंट मिल रहा है ना, मतलब जो हमारा बैंक बैलेंस है वो अपने आप ही क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा, है ना। और बैंक इसमें आता है, असेट्स के अंदर आता है, असेट्स बढ़ता है तो उसको क्या करने का, डेबिट, यानी बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे और सतीश के अकाउंट को यहाँ पर हम लोग क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए इसकी एंट्री कर देते हैं, कितना तारीख था, पंद्रह। यहाँ पर लिखेंगे bank account debit to Satish account, ठीक है। यहाँ पे अमाउंट लिख लेते हैं तीस हज़ार और इधर भी हम लिख देते हैं बच्चों तीस हज़ार, ठीक है। इसका नरेशन क्या आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि बीइंग चेक रिसीव्ड। देखो बच्चों यहाँ पर हमने इसका नरेशन क्या लिखा है कि being cheque received from Satish, यानी सतीश के पास से हमें चेक रिसीव हुआ, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। अगला ट्रांजैक्शन यहाँ पर देखिएगा बच्चों क्या दिया है कि receive dividend of rupees five thousand, यानी कि फाइव थाउजेंड का हमने डिविडेंड रिसीव किया। डिविडेंड का मतलब आप जानते हैं, अगर नहीं जानते तो सुन लीजिए। देखिए अगर हम किसी कंपनी का शेयर परचेस करते हैं ना, तो वो कंपनी उसके बदले में हमें क्या करते हैं, डिविडेंड पे करते हैं, ठीक है। एक फिक्स पीरियड रहता है जिसके बाद वो हमें क्या करते हैं, तो डिविडेंड देते हैं, ठीक है। तो अगर कोई कंपनी आपको पैसा दे रही है तो बताइए वो आपके लिए इनकम होगा कि नहीं, इनकम ही होगा ना। अगर आपको पैसे मिल रहे हैं यानी वो आपका इनकम होगा, मतलब वो किसमें आएगा, तो इसमें आ जाएगा रेवेन्यू वाले में, ठीक है। तो अगर आपको पैसा मिल रहा है तो जो आपका रेवेन्यू है वो बढ़ रहा है, बढ़ रहा है कि नहीं बताना ज़रा। और जब ये बढ़ता है तो हम लोग को क्या करना होता है, क्रेडिट करना होता है। मतलब हम लोग क्या करेंगे, जो डिविडेंड अकाउंट है ना इसे हम लोग क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। अच्छा अब ये बता दो डेबिट किसको किया जाएगा, तो हमेशा ध्यान में रखना बच्चों, ये जो आपका डिविडेंड है ना वो आपको कैसे मिलता है, वो आपको बैंक में ही मिलता है, यानी आपके अकाउंट में ही ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है। समझ रहे हो कि नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ लिखा नहीं है, आपको बैंक में मिला या फिर कैश में मिला, तो आप ऐसा अज्यूम करिए कि अगर ये डिविडेंड है तो वो आपको कहाँ पर मिलेगा, बैंक में ही मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको बैंक में पैसे मिल रहे हैं मतलब जो आपका असेट्स है, बैंक बैलेंस है वो तो बढ़ेगा, और असेट जब बढ़ता है तो उसको डेबिट करने का, यानी बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे और जो डिविडेंड अकाउंट है उसे हम लोग क्या करने वाले हैं, क्रेडिट, ठीक है। चलिए इसकी एंट्री कर देते हैं। कितने तारीख का, इक्कीस। क्या बताया था मैंने आपको, bank account debit to dividend account, कितना हजार, पाँच हजार, ठीक है ना। इसका नरेशन हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि बीइंग डिविडेंड रिसीव्ड, ठीक, समझ गए ना अच्छे से। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला ट्रांजैक्शन देख लो बच्चों, इसमें क्या दिया है कि purchase laptop of rupees forty thousand and paid by cheque, यानी कि हमने क्या किया, चालीस हज़ार का लैपटॉप खरीदा और हमने ये पेमेंट कैसे किया है, तो चेक के द्वारा पेमेंट किया है। तो अगर आप चेक के द्वारा पेमेंट कर रहे हो, यानी जो आपका बैंक बैलेंस है वो तो कम होगा, यानी एक बात तो कंफर्म है कि बैंक अकाउंट को हमें क्रेडिट करना पड़ेगा, फिर हम डेबिट किसको करेंगे? तो देखो बच्चों, ये जो लैपटॉप है ना, ये आपके लिए क्या होता है, असेट होता है, ओके। ये कोई सामान नहीं है, आप इसको रीसेल के लिए नहीं खरीद रहे हो, बल्कि ये आपकी प्रॉपर्टी हो जाएगी, ये आपका फिक्स असेट्स हो जाएगा, है ना। तो लैपटॉप अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डेबिट करेंगे, क्योंकि वो किसमें आएगा, असेट्स के अंदर आएगा, और जब भी असेट्स बढ़ता है तो उसको क्या करने का, डेबिट करने का, ठीक है। तो चलो इसकी एंट्री कर देते हैं पच्चीस तारीख का, परचेज अकाउंट डेबिट, परचेज नहीं, क्या बोला था मैंने, हाँ लैपटॉप अकाउंट डेबिट, या फिर आप कंप्यूटर भी लिख सकते हो, चलेगा, है ना, क्योंकि वो तो इसी में आता है। लैपटॉप या computer account debit to bank account. कितने का खरीदा है देख लो ज़रा, तो हमने ये खरीदा है चालीस हज़ार का, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे चालीस हज़ार, ठीक है, इधर भी और इधर भी। चलो देखते हैं इसका नरेशन क्या आएगा। तो नरेशन तो सिंपल है, आपको तो आता है, चलिए बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे कि being being laptop purchase and amount paid by cheque, cheque ही दिया था ना, एक बार देख लेते हैं, जी हाँ, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसका नरेशन लिख दिया। यहाँ पर ये वाली एंट्री भी कंप्लीट हो चुकी है स्टूडेंट्स। अभी चलिए आगे चलते हैं। तो अगला देखना 28 का, मतलब 28 तारीख वाला ट्रांजैक्शन देख लीजिए, उसमें क्या दिया है कि deposited cash rupees ten thousand into State Bank of India, यानी कि हमने क्या किया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में दस हज़ार रुपये डिपॉजिट किए, है ना। तो इसकी एंट्री क्या होगी, तो आप ऐसे समझिए कि आपने क्या किया, अपना मतलब आपका जो बिजनेस था उसमें से दस हज़ार रुपये निकाला और अपने बैंक अकाउंट में डाल दिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, पहली बात तो जो आपका कैश नाम का असेट है वो आपके बिजनेस से जाएगा, और दूसरी बात जो आपका बैंक बैलेंस है वो बढ़ जाएगा, है ना। तो असेट जब भी बढ़ता है तो उसको डेबिट करने का, यानी बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे और कैश आपके पास से जा रहा है, मतलब कैश नाम का असेट जो है वो कम हो रहा है, यानी हम लोग कैश अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। ये तो बहुत ही सिंपल है। चलो लिखते हैं इधर, State Bank of India account debit to cash account, कितना, दस हज़ार। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं टेन थाउजेंड, ठीक। इसका नरेशन क्या आएगा, तो being deposited cash into bank, into bank, ठीक है, ऐसे करके लिख दो बस, काम खत्म, ठीक है। चलो अभी लास्ट वाला ट्रांजैक्शन देख लेते हैं बच्चों। देखो इसमें क्या दिया है कि purchase goods for rupees forty thousand and paid by R T G S, यानी कि हमने क्या किया, ये जो आर टी जी एस है ना बच्चों, ये एक बैंक का ही सर्विस है जो बैंक के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो आप इससे समझ जाइएगा कि हमने क्या किया, यहाँ पे जो पेमेंट किया है वो बैंक के थ्रू ही किया है। आर टी जी एस क्या है, बैंक की सर्विसेज है जो, जो अकाउंट होल्डर है उनको ये प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो अभी इसके लिए एंट्री क्या होगी, अगर हम लोग गुड्स परचेस कर रहे हैं तो परचेस हमारे लिए एक्सपेंस होगा, एक्सपेंस बढ़ा तो उसको डेबिट करने का, यानी कि परचेस अकाउंट को डेबिट करेंगे। फिर अगर हम बैंक के द्वारा पेमेंट कर रहे हैं तो जो हमारा बैंक बैलेंस है वो तो कम हो जाएगा। बैंक मतलब बैंक बैलेंस किस में आता है स्टूडेंट्स, असेट्स के अंदर आता है। असेट्स कम हुआ तो उसको क्या करने का, क्रेडिट, यानी बैंक अकाउंट को हम लोग क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। तो इकतीस तारीख की यहाँ पे एंट्री कैसे आएगी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे purchase account debit to bank account, कितना था तो चालीस हजार। इसका नरेशन क्या आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि being goods purchased and being purchase goods, goods purchase and amount paid by, amount paid by R T G S, ठीक है, इस तरीके से। तो फाइनली हमने सारी एंट्रीज यहाँ पर कंप्लीट कर ली हैं, है ना। देखो कुछ बाकी तो नहीं है इसमें, जितनी भी एंट्रीज दी गई थी सबके सब हमने यहाँ पे कर लिया है। आपको समझ में आया ना अच्छे से? चलिए अच्छी बात है। अभी हम क्या करेंगे, इसका टोटल करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए मैं थोड़ा अच्छे से लाइन खींच करके इसका टोटल कर देती हूँ। देखिए बच्चों जब भी हमने इसका टोटल किया तो कितना मिला आंसर, देखो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो दोनों ही कॉलम्स में हमने लिख दिया है क्योंकि दोनों का टोटल इतना ही आएगा, कितना, दो लाख सत्तर हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये जो practical problem नंबर टू था ये हो गया है कंप्लीट। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे practical problem नंबर थ्री, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.